हेलो दोस्तो वेलकम टू मैं चैनल आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे CIF नंबर क्या होता है बंदन बैंक में बहुत सारे लोगों को CIF का फुल फॉर्म भी नहीं पता है और CIF नंबर का क्या काम है ये भी नहीं पता है तो ये सारे चीज़े आपको इस वीडियो में क्लियर मैं बता दूँगा वीडियो को एंट टक देखना और अगर आप चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना ताकि ऐसी helpful और informative वीडियो सबसे पहले आप देख सको यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको CIF का full form बता देता हूँ यहाँ पे CIF का मतलब है customer information file और ये CIF number क्या काम आता है तो यहाँ पे आपकी जो account की detail रहती है वो सारी चीज़ों के लिए यहाँ पे काम आता है कहाँ पे आप देख सकते हैं और कैसे पता कर सकते हैं अपना CIF number यह आपको बता देता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे जब भी आप अपना account open करते हैं बंदन बैंक में यहाँ पे आपको बैंक की तरफ से passbook मिलती है यहाँ पे आप passbook में देखेंगे CIF number लिखा होता है कॉलम में और उसके बाजू में कुछ numbers होते हैं कुछ digit होते हैं वो ही आपका CIF number है और आप बात करते हैं कैसे आप पता कर सकते हैं अपना CIF number यहाँ पे आप अपने बैंक के customer care या टॉलफी number पे अपने register mobile number से call करके पूछ सकते हैं आपका CIF यानि customer information file number क्या है पूछ सकते हैं वहाँ से भी और यहाँ पे आप डिरेक्ली अपने बैंक के ब्रांच में जाकी भी पता कर सकते हैं और तो और यहाँ पे आप Chrome browser में भी पता कर सकते हैं अपना CIF number क्या होता है तो दोस्तों यहाँ पे जिन लोगों को नहीं पता था सारी चीज़े यहाँ पे मैंने आपको clearly बता दिये CIF number क्या होता है उसका काम क्या है और उसका full form भी बता दिया है उमीद करता हूँ आपको समझ में आ गया है वीडियो अच्छी लगी तो like करना कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना और चैनल को मेरे सब्सक्राइब कर देना आज के लिए इतना यह जल मिलेंगे अगले वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ Okay बाए